प्रसम विश्वियुद 28 जुलाए 1914 से 11 नौमबर 1918 के बीच लड़ा गया इसमें एक तरफ बिटिश एमपायर, फ्रांस और रशिया थे तो दूसरी तरफ जर्मनी, आस्ट्रिया हंगरी और आटोमेन एमपायर थे सदार रिसाला, जिन्हें जूदपूर लांसर्स के नाम से भी जाना जाता है, ने इस यूद में जूदपूर की हॉर्समेंशिप का लोहा पूरी दुनिया में बनवाया हाइफा की लड़ाई 23 सितंबर 1918 में इसराइल के शैर हाइफा के माउंट कारमल पर लड़ी गई जिसमें जूदपूर लांसर्स के चार सो घुड सवारों की कैवलीन आटोमेन अमपायर के मशीन गन पोजिशन्स को सिर्व भाले और तलवार से चार्ज करके मातर 45 मिनट में जीती है रजस्तान में ये माननेता है कि अगर आप किसी काम में लीन होकर अपनी शारिरिक शम्ताओं को पार कर जाते हैं तो आप पूजनी हो जाते हैं इसी तरीके से 23 सितंबर 1918 को हाइफा की लड़ाई में जब मेजर दलपत सिंग ने ये ठान लिया कि दुश्मन पे विजय परात करनी है तो उन्होंने अपना सरवच बलिदान देकर उपुन्य आत्मकद्र जाताप्त किया और ये आखरी सवाल सब दलपत सिंग जी से आज की जनेरेशन को क्या सीखना चीजिए जो हीरो फाइफा है तो बोला काड़ो मुंडो नहीं करा हूँ बड़ लारे जाओ तो काड़ो मुंडो है आगे जान अगर सही दमा तो इज्जत है जानिये कहानी उन आखरी घुर सवारो की दलास चार्च